हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका Part 4 वीडियो इस चैप्टर का। Part 4 वीडियो में प्रश्नावली 12.2 पे और क्वेश्चन नंबर है 4। कह रहा है एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज का एक ही आधार है और क्षेत्रफल भी एक ही है। यदि त्रिभुज की भुजाएं 26 सेंटीमीटर, 28 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर है तथा समांतर चतुर्भुज 28 सेंटीमीटर के आधार पर स्थित है तो उसकी संगत ऊंचाई ज्ञात कीजिए। यानी हमें समांतर चतुर्भुज की संगत ऊंचाई ज्ञात करनी है। तो मैं यहाँ पे एक समांतर चतुर्भुज पहले बना लेता हूँ और फिर उसके बाद एक त्रिभुज लूंगा इस प्रकार से कि दोनों का आधार एक ही दिखे और दोनों का क्षेत्रफल जो है वह बराबर हो। ठीक है, क्षेत्रफल भी एक ही कह रहा है ना जी। तो देखिए मैं यहाँ पर यह एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज बना लिया। यहाँ पे देख लीजिए दोनों का आधार एक ही ले लेते हैं। हम समांतर चतुर्भुज का नाम देते हैं ए बी सी डी और यहाँ पर ए बी ई, यह आपका त्रिभुज हो गया। दोनों का आधार देख लीजिए एक ही है, एक ही है और यहाँ हम मान लेते हैं कि दोनों का क्षेत्रफल भी बराबर है आपके क्वेश्चन के अनुसार। ठीक है, अच्छा देखिए क्या कह रहा है कि समांतर चतुर्भुज जो है ना 28 सेंटीमीटर के आधार पर स्थित है, यानी कि ये 28 सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, तो यह त्रिभुज की एक भुजा भी देख लीजिए यहाँ पे 28 सेंटीमीटर दिया है और समांतर चतुर्भुज जो है किस पे 28 सेंटीमीटर भुजा वाले आधार पर स्थित है। ठीक है, चलिए अब इसके बाद त्रिभुज की अन्य दो भुजाएं क्या हो जाएंगी, तो एक हो जाएगा 26 सेंटीमीटर और एक हो जाएगा 30 सेंटीमीटर। ठीक है, तो हमारे पास त्रिभुज की तीनों भुजाएं तो ज्ञात ही हैं और हम लोग समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल जानते हैं। ए क्या होता है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, तो आधार गुना में इसकी संगत ऊंचाई, यही ना लेते हैं हम लोग, यही होता है फॉर्मूला, आधार गुना में संगत ऊंचाई। यहाँ पे मैं एफ दे देता हूँ। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं, तो त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा वही आपके समांतर चतुर्भुज का भी क्षेत्रफल हो जाएगा। ठीक है, तो पहले यहाँ लिखेंगे माना माना ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, चतुर्भुज है, है ना, तथा तथा ए बी ई एक त्रिभुज है, त्रिभुज है। ठीक है, ए बी ई आपका त्रिभुज यहाँ पे दिख रहा है, दोनों का आधार एक ही दिख रहा है। चलिए हमारे पास त्रिभुज ए बी ई में दिया हुआ है, यहाँ पर त्रिभुज की तीनों भुजाएं दी हुई है, दी हुई है ना जी। तो मैं क्या करता हूँ, एक को ए मान लेता हूँ, ए बराबर में मैं ले लेता हूँ यहाँ पे 30 सेंटीमीटर, एक भुजा को बी मान लेता हूँ, बी बराबर मैं 26 सेंटीमीटर ले लेता हूँ और एक को सी मान लेता हूँ और सी को मैं यहाँ पर 28 सेंटीमीटर ले लेता हूँ। जो तीनों भुजाएं दी हुई हैं उनको ए, बी और सी ले लेते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे पहले इसका क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। तो इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए हम लोग पहले इसका अर्ध परिमाप निकालेंगे। हीरोन्स फॉर्मूला से बनाना है ना जी, लिखेंगे त्रिभुज का अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप। तो अर्ध परिमाप क्या हो जाएगा, तो फॉर्मूला हो जाएगा यहाँ एस बराबर में तीनों भुजा के योग में यानी A plus B plus C बटा में दो, क्या हो जाएगा तीस प्लस छब्बीस प्लस अट्ठाईस बटा में दो सेंटीमीटर। चलिए इसको सॉल्व करते हैं तो कितना आ जाएगा, आठ थे चौदह का चार, एक बचेगा तीन दो पाँच दो सात एक आठ, चौरासी बटा दो सेंटीमीटर। इसको काट देंगे तो बयालीस बार में कट जाएगा, यानी कि बयालीस सेंटीमीटर आपका अर्ध परिमाप हो गया। अब चलते हैं आगे, हम लोग यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल, या ऐसे भी लिख सकते हैं इसे area of triangle A B E. हम लोग इसी त्रिभुज का ना निकाल रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, तो रूट अंडर हीरोन फॉर्मूला आपको पता ही है, S into S minus A into S minus B into में एस माइनस सी। चलिए यहाँ पे रखते हैं, तो एस का मान हमारे पास यहाँ आ गया है बयालीस इंटू में बयालीस माइनस ए का मान है आपके पास तीस, है ना, देख लीजिए ए का मान हमारे पास तीस है, सबका मान रखते हैं ए बी सी सबका यहाँ पे मान रखते हैं। तो यहाँ पे ए का मान आपका कितना है, तो ए का मान यहाँ हमारे पास तीस है, बी का मान छब्बीस है और सी का मान अट्ठाईस है। तो यहाँ ए का मान रखते हैं आपका तीस इंटू में एस के जगह बयालीस माइनस छब्बीस, फिर आपका बयालीस माइनस सी की जगह पे अट्ठाईस, और बाहर हो जाएगा आपका सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि ये क्षेत्रफल है। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ सॉल्व करते हैं। रूट अंडर यहाँ ये आपका बयालीस इंटू में यहाँ घटाएंगे तो आपका आ जाएगा बारह, और फिर यहाँ घटाएंगे तो यहाँ आ जाएगा आपका, यहाँ देखो आर से लोग बारह, बारह में से छः गया छः, यहाँ पे आपका तीन बचा, तीन में से दो गया एक, सोलह हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब इसके बाद यहाँ घटाएंगे तो आपका आ जाएगा यहाँ पे चौदह, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए यहाँ पे इसको तोड़ते हैं, तो हम लोग बयालीस को दो गुना तीन गुना सात, सात तीन इक्कीस, इक्कीस दूना बयालीस, चलिए गुना में बारह को तीन गुना दो गुना दो लिख सकते हैं, सोलह को चार गुना चार लिख दो, ये तो पेयर बन जा रहा है, और चौदह को दो गुना सात लिख दो सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखो यहाँ पे पेयर किसका किसका बन रहा है, तो दो यहाँ पे चार बार है तो दो बार लिखेंगे, तीन आपका दो बार है तो एक बार लिखेंगे, फिर चार आपका दो बार है तो एक बार लिख देंगे, और सात आपका दो बार है तो एक बार लिख देंगे, सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। चलिए तो यहाँ से कितना आ जाएगा, गुना करेंगे तो, तो गुना करके देख लीजिए इन सब में क्या आएगा। यहाँ पर आ जाएगा आपका टोटल 336 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये त्रिभुज ए बी ई का क्षेत्रफल हो गया। अब देखिए आपने अपने प्रश्न के अनुसार चलें तो हमारे पास दिया है कि जो समांतर चतुर्भुज यहाँ पे दिया है ना जी, समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल है, समांतर चतुर्भुज जो नाम है उसका ए बी सी डी चाहो तो लिख सकते हो, ए बी सी डी का जो क्षेत्रफल है वह किसके बराबर दिया है, त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर। त्रिभुज कौन सा था, ए बी ई, इसका क्षेत्रफल, दोनों का क्षेत्रफल बराबर है। कह रहा ना कि दोनों का क्षेत्रफल एक ही है, ठीक है, तो दोनों का क्षेत्रफल बराबर है। तो हम लोग यहाँ पे समांतर चतुर्भुज की बात करें, फिगर देखिए, इस फिगर में आप देख लीजिए यहाँ पे, तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल आधार गुणे में संगत ऊंचाई हो जाएगी। तो आधार आपका ए बी है और संगत ऊंचाई आपका यह डी एफ हो जाएगा, ठीक है, बराबर में यहाँ पे ये दिया है 336 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ए बी आपका 28 सेंटीमीटर है ना, और यहाँ पर डी एफ हमें निकालना है और बराबर में 336 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको भाग में ले जाते हैं, तो यहाँ भाग में ले जाएंगे तो 28 को ले जाएंगे भाग में तो कितना आ जाएगा, 336 बटा में 28, ऊपर सेंटीमीटर स्क्वायर है और नीचे आपका सेंटीमीटर, तो एक बार कट जाएगा। इस 28 से इसको काटेंगे 12 बार में कट जाएगा, तो डी एफ यहाँ से कितना आ जाएगा, 12 सेंटीमीटर। यानी कि जो संगत ऊंचाई हमें निकालनी थी, संगत ऊंचाई जो निकालनी थी वह संगत ऊंचाई जो हमें प्राप्त हुई वह कितनी हो गई, 12 सेंटीमीटर हो गई। समा, समांतर चतुर्भुज की संगत ऊंचाई 12 सेंटीमीटर हो गई। समझ गए। अगला क्वेश्चन देखते हैं 5 नंबर। कह रहा है एक समचतुर्भुजाकार घास के खेत में 18 गायों को चरने के लिए घास है। यदि इस समचतुर्भुज की प्रत्येक भुजाएं 30 मीटर है और बड़ा विकर्ण 48 मीटर है तो प्रत्येक गाय को चरने के लिए इस घास के खेत का कितना क्षेत्रफल प्राप्त होगा। देखिए हम लोग पहले यहाँ पर एक समचतुर्भुज बना लेते हैं। समचतुर्भुज की पता है कि प्रत्येक भुजा बराबर होती है, ठीक है, ये ना आपका समचतुर्भुज हो जाएगा। चलिए आपका समचतुर्भुज हो गया, इसका नाम देते हैं, चाहो तो नाम दे सकते हो ए बी सी डी, ठीक है। प्रत्येक भुजा कितना दिया है, 30 मीटर दिया है। ये 30 मीटर है, ये भी 30 मीटर है, ये भी आपका 30 मीटर है और ये भी आपका 30 मीटर है। क्या कह रहा है, इसका बड़ा वाला विकर्ण, बड़ा वाला विकर्ण आपको एसी ही ना दिख रहा है, एसी कितना हो जाएगा आपका 48 मीटर हो जाएगा, ठीक है, हमें क्या कह रहा है कि ये देखिए, ये टोटल जो आप क्षेत्र देख रहे हैं इसको 18 गाय चर सकती है, इसमें घास लगा हुआ है, 18 गाय ये चरने के लिए इसमें घास है। तो प्रत्येक गाय को कितना मिलेगा, तो टोटल क्षेत्रफल निकाल के हम लोग 18 से भाग करते हैं तो पता चल जाएगा प्रत्येक गाय को कितना चरने के लिए घास मिलेगा, कितना घास का खेत मिलेगा, ये आपको पता चल जाएगा। तो पहले देखिए, अगर मैं इस वाले पार्ट की बात करूँ, एक ये त्रिभुज बना, एक ये त्रिभुज बना, तो दोनों में देखो भुजाएं सेम ही है, तो अगर एक का क्षेत्रफल निकालेंगे और दो से गुना करेंगे तो टोटल क्षेत्रफल नहीं आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं मान लेता हूँ कि माना ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है, समचतुर्भुज है, समचतुर्भुज है जिसकी प्रत्येक भुजाएं, जिसकी प्रत्येक भुजाएं 30 मीटर है। ठीक है, प्रत्येक भुजाएं 30 मीटर है, ठीक है, 30 मीटर दिया है, ठीक है, जिसकी प्रत्येक भुजाएं 30 मीटर है और बड़ा विकर्ण यानी कि विकर्ण ए सी, विकर्ण ए सी 48 मीटर है। ठीक है, चलिए तो अब हम लोग बात करें त्रिभुज ए बी सी में, इस त्रिभुज में इसका क्षेत्रफल निकालते हैं। तो मैं इसमें क्या कर लेता हूँ, इनकी तीनों भुजाओं को एक को ए, एक को बी और एक को सी मान लेता हूँ। तो ए बराबर में 30 मीटर, बी बराबर में आपका हो जाएगा 48 मीटर और सी बराबर में हो जाएगा 30 मीटर। ठीक है, ए बी सी मैंने इसमें से ले लिया। ठीक है, चलिए अब इसके बाद मैं क्या करूंगा, पहले अर्ध परिमाप निकालूंगा, हीरोन सूत्र से बनाना ना जी, तो लिखूंगा त्रिभुज का अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप क्या होगा, एस बराबर में तीनों भुजा के योग में हमें क्या भाग करना होगा, दो से, तो यहाँ हो जाएगा 30 प्लस 48 प्लस 30 बटा में 2 मीटर। अब देखिए इन सबको जोड़ देते हैं तो 60, 30 30 60 होगा, 60 में 48 जोड़ेंगे तो 108 बटा में 2 मीटर, यहाँ से काट देंगे चौवन बार में कट जाएगा, चौवन मीटर हो जाएगा अर्ध परिमाप। ठीक है, अब चलिए हम लोग लिखेंगे त्रिभुज, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, हीरोन सूत्र से ही लगाएंगे तो आपको फॉर्मूला पता ही है कि S into S minus A into में एस माइनस बी इंटू में एस माइनस, यही ना हीरोन सूत्र है। तो चलिए यहाँ पे क्या आ जाएगा त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, तो एस के जगह पे यहाँ पे आएगा चौवन इंटू में चौवन माइनस का तीस, चौवन माइनस का अड़तालीस और चौवन माइनस का तीस मीटर स्क्वायर। चलिए अब आगे देखते हैं, यहाँ देखिए अंदर, यहाँ पे चौवन गुना में यहाँ कितना आ जाएगा आपका चौबीस आ जाएगा क्या, ठीक है, यहाँ पर कितना आ जाएगा, चौवन में से अड़तालीस घटाएंगे तो छः आ जाएगा, फिर यहाँ पे आपका चौबीस आ जाएगा मीटर स्क्वायर। तो चौवन है तो मैं इसको तीन गुना तीन गुना छः गुना में चौबीस गुना छः गुना चौबीस इतना ही रहने देता हूँ। देख लीजिए चौवन है ना जी, तो तीन तिया नौ, नौ छः का चौवन हो जाएगा, और चौबीस को ऐसे ही, छः को ऐसे ही, चौबीस को ऐसे ही, क्योंकि पेयर बन गया हमारा, तीन का एक बार बन गया पेयर, छः का बन गया और चौबीस का बन गया। तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। तो छतिया अठारह और अठारह में गुना कर दीजिए आप चौबीस से, तो कितना आ जाएगा चार सौ बत्तीस मीटर स्क्वायर, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। तो हमें तो टोटल निकालना है ना जी, सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल। सम चतुर्भुज क्या नाम दिया हम लोग, ए बी सी डी, उसी का क्षेत्रफल, इसका पूरे का क्षेत्रफल। तो सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा, तो दो गुना में त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, क्योंकि मैंने बताया था कि दो त्रिभुज बन रहे हैं और दोनों का क्षेत्रफल बराबर ही होगा क्योंकि भुजाएं बराबर है। तो दो गुना में चार सौ बत्तीस मीटर स्क्वायर, तो इसमें दो से गुना कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, आठ सौ चौंसठ आ जाएगा ना जी। तो आठ सौ चौंसठ मीटर स्क्वायर। तो यहाँ लिखेंगे प्रत्येक, ठीक नहीं, अठारह गाय थी ना जी, अठारह गाय हैं, तो प्रत्येक गाय को चरने के लिए इस घास के खेत का कितना क्षेत्रफल मिलेगा, ये हमें निकालना है। तो प्रत्येक गाय को चरने के लिए, चरने के लिए घास के खेत का क्षेत्रफल तो क्या हो जाएगा, आठ सौ चौंसठ में भाग कर देंगे अठारह से, तो अठारह से भाग कर दो तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, अड़तालीस बार में एक कट जाएगा अठारह से, अड़तालीस बार में कट जाएगा। तो यहाँ से अड़तालीस मीटर स्क्वायर क्षेत्र मिलेगा एक गाय को घास चरने के लिए। समझ गए। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, कह रहा है दो विभिन्न रंगों के कपड़ों के दस त्रिभुजाकार टुकड़ों को सीकर एक छाता बनाया जाए। देख लीजिए चित्र में देखिए, ऐसे जैसे इधर आपको पांच दिख रहे हैं ना डिजाइन, पीछे भी पांच होंगे। तो देख लीजिए इसमें दो रंग है, अब कोई भी रंग हो उससे हमें मतलब नहीं है, दो प्रकार के रंग। मैं देखो ना यहाँ पे व्हाइट और ये ग्रीन मान लेता हूँ, ब्लू मान लेता हूँ, ये ब्लू है ना जी, ब्लू और व्हाइट यही दो कलर है हमारे फिगर में दिख रहे हैं। तो ऐसे देखिए पांच गो ऐसा डिजाइन त्रिभुजाकार डिजाइन बना है ब्लू वाला और पांच गो व्हाइट वाला, पीछे की तरफ तीन होंगे और ब्लू वाला उधर दो होगा। टोटल दस लगे हैं इसमें त्रिभुजाकार टुकड़े, यानी कि दो विभिन्न रंग के पांच पांच लगे हैं, दो विभिन्न रंग के पांच पांच त्रिभुज से मिलकर यह छाता बना है। ठीक है, प्रत्येक टुकड़े का माप दिया है बीस सेंटीमीटर, पचास सेंटीमीटर, पचास सेंटीमीटर। छाते में प्रत्येक रंग का कितना कपड़ा लगा है, हमें क्या करना होगा, पहले एक त्रिभुज का एक त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं और उसी में पांच से गुना कर देंगे, पांच से गुना कर देंगे तो एक प्रकार के रंग का हो जाएगा और फिर वही दूसरे प्रकार का भी हो जाएगा, क्योंकि प्रत्येक डिजाइन का वही कह रहा है, प्रत्येक टुकड़े का यही माप कह रहा है, तो वही दोनों के लिए हो जाएगा। दो रंग के बने हैं ना तो दोनों के लिए वही क्षेत्रफल हो जाएगा, एक का निकाल के पांच से गुना कर देंगे। तो चलिए, तो हम लोग पहले एक टुकड़े का निकालते हैं। तो मैं मान लेता हूं कि माना प्रत्येक त्रिभुजाकार त्रिभुजाकार टुकड़े की भुजाएं ए, बी तथा सी है। तो यहाँ पे ए बराबर मैं 20 सेंटीमीटर ले लेता हूँ, बी बराबर में 50 सेंटीमीटर और सी बराबर में भी 50 सेंटीमीटर। तो हम लोग पहले निकालते हैं त्रिभुज का अर्ध परिमाप, त्रिभुजाकार जो टुकड़ा हो रहा है उसका अर्ध परिमाप, त्रिभुज का अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप सेमी पेरीमीटर यानी एस बराबर में तीनों भुजा के योग में दो से भाग कर देंगे। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा आपका, ए का मान है 20, बी का मान है 50 और सी का मान है 50 और बटा में दो, यही ना है जी आपका। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं, यहाँ सेंटीमीटर लगा देते हैं, तो 50 50 100 यानी 120 बटा में दो सेंटीमीटर, तो ये आपका कट जाएगा कितना बार में, 60 बार में, तो 60 सेंटीमीटर अर्ध परिमाप आ गया। ठीक है, चलिए अब निकालते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल के लिए फॉर्मूला जानते हैं, हीरोन सूत्र तो जानते हैं ना जी, जब भुजाएं भिन्न भिन्न दी गई हो तो S into root under S into S minus A into में एस माइनस बी इंटू में एस माइनस सी। चलिए तो यहाँ पे रूट अंडर एस का मान तो 60 इंटू में 60 माइनस ए का मान 20, 60 माइनस 50, फिर 60 माइनस 50 सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल है। चलिए रूट अंडर यहाँ पे देखिए 60 गुना में यहाँ घटाएंगे तो आपका 40 हो जाएगा, या 10 गुना 10 सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए अब इसके बाद देखिए यहाँ मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ले लेता हूँ छः गुना दस गुना में चालीस को दो गुना दो गुना दस गुना दस गुना दस, देख लीजिए छः को तोड़ेंगे भी तो पेयर नहीं बन पाएगा किसी के साथ। चलिए तो अब बाहर क्या निकलेगा, दो आपका है और दस चार बार है तो दो बार, और root under six centimetre square. तो यहाँ से कितना आ जाएगा, दो सौ रूट छः सेंटीमीटर स्क्वायर एक टुकड़े का होगा। तो हम लोग लिखेंगे, ब्लू लिख दे का है ना, ब्लू था आपका नीला, नीले रंग के, मैं ऐसा मान लेता हूं नीला रंग है, नीला रंग तो है नहीं, जो भी दिया हो, या पहले रंग के, ऐसा कर लेते हैं, पहले और दूसरे ऐसे कर लेते हैं, पहले प्रकार के, पहले प्रकार के रंग वाले कपड़े का क्षेत्रफल, तो पांच गो डिजाइन होगा त्रिभुजाकार, तो पांच गुना में दो सौ रूट छः सेंटीमीटर स्क्वायर है ना, यानी कि एक हजार रूट छः आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। और फिर दूसरा ले लेते हैं, दूसरे प्रकार के रंग वाले कपड़े का क्षेत्रफल, तो वो भी हो जाएगा पांच गुना में दो सौ रूट छः सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि ये भी आ जाएगा एक हजार रूट छः सेंटीमीटर स्क्वायर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, कह रहा है एक पतंग तीन भिन्न भिन्न शेडों के कागज से बनी है, जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, पहला शेड ये रहा, दूसरा ये रहा और ये तीसरा शेड रहा। इन्हें आकृति में एक, दो और तीन में दर्शाया गया है, देख लीजिए। पतंग का ऊपरी भाग बत्तीस सेंटीमीटर विकर्ण का एक वर्ग है, ये जो देख रहे हैं ये एक वर्ग है, इसका विकर्ण कितना दिया है बत्तीस सेंटीमीटर, और निचला भाग ये जो देख रहे हैं त्रिभुजाकार, इसकी भुजाएं दी हुई है छह सेंटीमीटर, छह सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर। ये आठ है, यह वाली छह सेंटीमीटर है और यह वाली छह सेंटीमीटर है। समद्विबाहु त्रिभुज है, देख रहे हैं ना, दो भुजाएं बराबर है। ज्ञात कीजिए कि प्रत्येक सेट का कितना कागज प्रयुक्त किया गया है, यानी कि इस सेट का, इस सेट का और इस सेट का, तीनों का अलग अलग हमें निकालना है। अच्छा, लिख सकते हैं यहाँ पे कि हम जानते हैं, हम जानते हैं, हम जानते हैं कि वर्ग का विकर्ण, वर्ग का विकर्ण परस्पर परस्पर लंबवत समद्विभाजित करता है, लंबवत समद्विभाजित करता है, परस्पर लंबवत समद्विभाजित करता है, यानी कि ये एक दूसरे पे लंब होंगे और बराबर भागों में भी बांटेंगे, ठीक है। तो अब देखिए ये टोटल यहाँ विकर्ण दिया है बत्तीस सेंटीमीटर और विकर्ण तो बराबर ही होता है, तो ये बत्तीस है टोटल यहाँ से यहाँ पे, तो यहाँ से यहाँ ये जो होगा, यहाँ से यहाँ ये सोलह हो जाएगा और इधर वाला भी सोलह ही हो जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं प्रत्येक सेट, अगर इसका नाम भी देना चाहूँ तो नाम भी दे सकता हूँ और इस तरह से भी हमारा चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आप देखिए पहले वाले सेट के लिए हम लोग फॉर्मूला तो जानते हैं ना, त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बट्टा दो आधार गुने ऊंचाई, यही ना होता है। तो आधार ये हो जाएगा, ऊंचाई ये हो जाएगा। तो हम लोग लिखेंगे जो आपका शेड वन है यानी छाया या है ना, शेड लिख सकते हैं या छाया भी लिख सकते हैं। शेड वन, शेड वन का क्षेत्रफल, शेड वन का क्षेत्रफल, तो एक बट्टा दो आधार आपका बत्तीस सेंटीमीटर और ऊंचाई आपका सोलह सेंटीमीटर। दो से इसको काट देते हैं सोलह बार में, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा दो सौ छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर। अच्छा, शेड टू का क्षेत्रफल, तो ये भी त्रिभुज ही है और ये आपका आधार हो जाएगा, ये वाली ऊंचाई हो जाएगी, तो एक बट्टा दो सेम ही आ जाएगा, बत्तीस गुना में सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर डायरेक्ट लिख सकते हैं, इसको काटते हैं सोलह, यानी कि ये भी आ जाएगा दो सौ छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर। अब चलते हैं तीसरे सेट की। तो अगर मैं सेट थ्री की बात करूंगा तो त्रिभुज है, तो मुझे इसमें एक भुजा को ए मान लेना होगा छः सेंटीमीटर, एक को बी मान लेना होगा आठ सेंटीमीटर और एक को सी मान लेना होगा आठ सेंटीमीटर। और इसका क्षेत्रफल हम लोग निकालेंगे, सॉरी छः सेंटीमीटर है, इसका क्षेत्रफल निकालेंगे छः आठ छः, देख रहे हैं ना। अब इसका क्षेत्रफल निकालेंगे हीरोन फॉर्मूला से। तो पहले अर्ध परिमाप निकालना होगा, त्रिभुज का अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप सेमी पेरीमीटर। तो अर्ध परिमाप यानी एस क्या होता है फॉर्मूला, तीनों भुजा को जोड़कर और दो से भाग कर दो, तो छः प्लस आठ प्लस छः बटा में दो सेंटीमीटर। तो कितना हो जाएगा यहाँ पे, छः छः बारह आठ बीस बटा में दो, कट के दस आ जाएगा, दस सेंटीमीटर यहाँ पे अर्ध परिमाप आ गया। तो अब लिखेंगे शेड, शेड थर्ड का क्षेत्रफल, या पहले मैं लिख देता हूँ त्रिभुज का क्षेत्रफल, पहले फॉर्मूला लिख देता हूँ। त्रिभुज का क्षेत्रफल हीरोन सूत्र से हम लोग जानते हैं, root under S into S minus A into S minus B into S minus C. चलिए अब आगे देखते हैं। तो हम लोग लिखेंगे शेड थर्ड ना है, शेड थर्ड का क्षेत्रफल, तीसरे सेट का क्षेत्रफल, रूट अंडर एस के जगह पे आपका दस आ जाएगा ना, दस माइनस छः गुना में दस माइनस आठ गुना में दस माइनस छः सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ रूट अंडर क्या क्या आएगा, दस गुना चार गुना दो गुना चार सेंटीमीटर स्क्वायर। तो दस को हम लोग यहाँ तोड़ देते हैं, दो गुना पाँच ले लेते हैं और गुना में चार गुना दो गुना चार ऐसे ही रहने देते हैं, क्योंकि पेयर बन जा रहा है दो का और चार का, अंदर पाँच बचेगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, चार दो आठ रूट पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका तीसरे सेट का क्षेत्रफल आ जाएगा। या हम इसे एक और काम कर सकते हैं, यहाँ रूट फाइव का वैल्यू रख देते हैं, रूट फाइव का वैल्यू होगा टू पॉइंट टू फोर, यहाँ पे इंटू कर देंगे तो seventeen point nine two centimetre square लगभग में आ जाएगा। समझ गए? तो अब इस वीडियो को हम लोग यहीं पे इन कर देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आए क्वेश्चन को देखेंगे। आपको हमारे तीन चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है PATH FINDER CLASSES Chhapra, दूसरा है आपका Bharati bhawan Ravikant sir, Bharati bhawan Ravikant sir, Ravikant sir, और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे। इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जाके PATH FINDER CLASSES Chhapra को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे।